नमस्कार, Rajasthan Samvad में आपका स्वागत है। मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और मैं लाती हूं आपके लिए डाकुओं के जीवन की वो कहानियां जो आपने कहीं नहीं सुनी होगी। लेकिन इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूं ऐसी जानकारी जो आपको हिला कर रख देगी। जी हाँ, मैं ऐसे खतरनाक डाकुओं की जानकारी आपको बताने जा रही हूं जिनका एक जमाने में सिक्का चला करता था और जो पुलिस से भी बिल्कुल नहीं घबराए थे। तो कौन थे वो लोग, जानने के लिए जुड़े रहिएगा लास्ट तक हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। आपने फिल्मों में डाकुओं के जीवन को तो खूब देखा होगा, लेकिन असली डाकुओं से शायद ही कभी आपका पाला पड़ा हो। इसीलिए आज मैं आपको चार ऐसे खतरनाक डाकुओं के बारे में जानकारी देने जा रही हूं जिनका अपने जमाने में बहुत बोलबाला था। उनसे आम लोग तो क्या, पुलिस प्रशासन के अधिकारी भी डरा करते थे। लूट, हत्या, फिरौती के लिए अपहरण उनके बाएं हाथ का खेल हुआ करता था। जब उन डाकुओं के आने की सूचना मिलती थी तो लोगों में सिहरन दौड़ जाती थी। उनमें से कुछ डाकुओं ने बाद में अपनी मर्जी से सरेंडर भी कर दिया और कुछ मुख्य धारा में वापस आ गए, लेकिन कुछ डाकू पुलिस की गोली से मारे भी गए। आइए आपको बताती हूं उनके बारे में। तो पहला है वीरप्पन। जी हाँ, वो कर्नाटक तमिलनाडु को जोड़ने वाले जंगलों में रहा करता था। हाथी दांत और चंदन की लकड़ियों की तस्करी करना उसका मुख्य पेशा था। वो इतना खतरनाक था कि उसके नाम से ही लोग थर-थर कांपते थे। उसने साल 1970 से अपने आपराधिक कारनामों को अंजाम देना शुरू किया था। उसे पकड़ने की कोशिश करने पर उसने 80 से ज्यादा पुलिसकर्मियों और फॉरेस्ट रेंजर्स को मार भी दिया था। और कई सालों की मेहनत के बाद आखिरकार तमिलनाडु स्पेशल टास्क फोर्स ने एक अभियान चलाकर उसे जंगल से बाहर लाकर मार गिराया। दूसरे नंबर पर है निर्भय सिंह गुर्जर। जी हाँ, चंबल के बेहड़ों का खतरनाक डाकू था निर्भय। उसने लूट, अपहरण, हत्या की वारदातों को अंजाम देकर मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में अपनी दहशत कायम रखी थी। उसे जिस भी ग्रामीण पर मुखबिर होने पर शक होता था उसे वो तुरंत गोली से उड़ा देता था। मध्य प्रदेश सरकार ने उसे जिंदा या मुर्दा पकड़ने पर 2.5 लाख रुपए का इनाम रखा था। आखिरकार यूपी एसटीएफ ने 2005 में निर्भय गुर्जर को मार गिराने में कामयाबी हासिल की थी। इसके बाद नाम आता है फूलन देवी का। फूलन देवी ऐसी महिला डकैत थी जिसे परिस्थितियों ने हथियार उठाने पर मजबूर कर दिया था। कहते हैं कि उसके साथ बचपन में गैंग रेप हुआ था और उसके पिता को मार दिया गया था। इस अपमान का बदला लेने के लिए वो चंबल की बेहड़ों में चली गई थी और हथियार उठा लिए थे। इसके बाद उसने एक एक करके अपने दुश्मनों से बदला लेना शुरू किया था। उसने बेहमई में एक लाइन में खड़ा करके 20 ठाकुरों को गोलियों से भून डाला था। फूलन के जीवन पर फिल्म भी बनी थी। बाद में सांसद रहने के दौरान शेर सिंह नाम के हत्यारे ने उसे गोली मारकर उसका मर्डर कर दिया था।
इसके बाद नाम आता है मान सिंह का। जी हाँ, डाकू मान सिंह भी चंबल के बीहड़ का बेहद खतरनाक डाकू था। उसका आतंक साल 1935 से लेकर 1955 तक रहा था। इस दौरान उसने करीब 1112 डकैतियों को अंजाम दिया और डकैती में बाधक बनने पर तुरंत वो गोली चला देता था। मान सिंह ने अपने पूरे जीवन काल में एक सौ बयासी लोगों को बेरहमी से मारा। इसमें वो 32 लोग भी शामिल थे जो उसे पकड़ने के अभियान में थे। आखिरकार पुलिस को सफलता मिली और साल 1955 में मान सिंह और उसके डकैत बेटे सूबेदार सिंह का एनकाउंटर कर दिया गया था। तो ये थे वो खूंखार डाकू जिन्होंने अपने कारनामों से लोगों के अंदर इतना डर पैदा कर दिया था कि इनका तो सिर्फ नाम ही काफी था, लेकिन इन्हें भी अपने काम का अंजाम भुगतना पड़ा। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और इसी तरह के और वीडियोस के लिए देखते रहिए Rajasthan Samvad. नमस्कार।
शर्म आती है मुझे ये कहने में कि मैं राजस्थान में हूँ। छोटी छोटी बच्चियों को, महिलाओं को, इवन की वृद्धाओं को भी नहीं छोड़ा जाता। एसएमएस के सामने एसएमएस के कर्मचारी आठ महीने की प्रसूता के साथ रेप करते हैं और उसको घी ऑफर करते हैं।